श्री राम कृष्ण वच्ण अमृत के अगले भाग को प्रारंबह करते हैं। एक साधक कहते हैं महराज, हम तो संसारी मनुष्य हैं, हमारे लिए क्या उपाय है? श्री राम कृष्ण कहते हैं, ईश्वर को जान कर, एक हाथ उनके पैरों पर रख कर, दूसरे हाथ से संसार का काम करो। तो महराज, संसार क्या मिथ्या है? श्री राम कृष्ण कहते हैं, जब तक उनका ग्यान नहीं होता, तब तक तो मिथ्या ही है। तब मनुश्य उन्हें भूलकर मेरा मेरा कहता रहता है, माया में फसकर, कामेनी कांचन में मुग्ध होकर, और भी डूब जाता है, माया में मनुश्य ऐसा अज्यानी हो जाता है कि भागने का रास्ता रहने पर भी भाग नहीं सकता, एक गीत है उसका भावार्थ यह है महा माया की कैसी विचित्र माया है कैसे भ्रम में उन्होंने डाल रखा है उनकी माया में ब्रम्हा और विश्णु भी अचेत हो रहे है तो जीव बेचारा भला क्या जान सकता है मचली जाल में पकड़ी जाती है परंतु आने जाने की राह रहने पर भी वह उससे भाग नहीं सकती रेशम की कीडे रेशम की गोटियां बनाते हैं वे चाहें तो उससे बहार निकल सकते हैं उसको काट कर परंतु महा माया के प्रभाव से वे इस तरह से बद्ध हैं कि अपनी बनाई हुई गोटियों में ही अपनी जान दे देते हैं। तुम लोग भी तो स्वयम देख रहे हो कि संसार अनित्य है। देखो ना, कितने आदमी आय और गए, कितने पैदा हुए और कितनों ने देह छोड़ दी। संसार अभी अभी तो है, और थोड़ी ही देर में नहीं। अनित्य है, जिनें लेकर इतना मेरा मेरा कर रहे हो, आखें बंद करते ही कहीं कुछ नहीं है। है कोई नहीं, फिर भी नाती की बांह पकड़े बैठे हैं, उसके लिए वारानसी नहीं जा सकते। कहते हैं, मेरे लाल का क्या हो गया। आने जाने की राह है, फिर भी मचली भाग नहीं सकती। रेशम के कीड़े अपनी बनाई गोटियों में ही अपनी जान दे देते हैं। इस प्रकार का संसार मिथ्या है, अनित्य है। विक्ति कहता है, महराज एक हाथ ईश्वर में और दूसरा संसार में क्यों रखें। अगर संसार अनित्य है, तो एक हाथ भी संसार में क्यों रखें भला। श्री राम कृष्ण कहते हैं, उन्हें जानकर संसार में रहने से संसार अनित्य नहीं रह जाता। एक गीत सुनो, उसका भावार्थ यह है, ए मन, तु खेती का काम नहीं जानता, ऐसी मनुष्य देह रुपी जमीन पड़ी ही रह गई, अगर तु काश्ट कारी करता तो इसमें सोना फल सकता था, पहले तु उसमें काली नाम का घेरा लगा दे, इस तरहे फसल नश्ट न हो सके वह मुक्त केशी का बड़ा ही द्रढ़ गेरा है, उसके पास यम की भी हिम्मत नहीं जो कदम भढ़ा सके, आज या शताबधी भर के बाद यह जमीन बेदखल हो जाएगी, क्या यह तु नहीं जानता, अतैव अब तु लगन लगा कर उसे जोत कर, फसल क्यों नहीं तयार कर लेता, गुरू प्रदत बीज डाल कर भक्तिवारी से खेत सीचता जा, अगर तु अकेला यह काम न कर सके, तो अहंकार को मैं को भी अपने साथ ले ले, श्री रामकृष्ण कहते हैं, गाना सुना, गीत का भावार्थ सुना, काली नाम का घेरा लगा दो, इससे फसल जाओ, सब कुछ पाओगे, वह मुक्तकेशी मा का बड़ा ही मजबूत खेरा है, उसके अंदर यमराज पैर नहीं बढ़ा सकते, बड़ा ही मजबूत खेरा है, उन्हें अगर प्राप्त कर सको, तो फिर संसार असार नप्रतीत होगा, जिसने उन्हें जान लिया है, वह को इश्वर और जगन माता देखो, और उनकी सेवा करो, उन्हें जानकर संसार में रहने से, ब्याही होई स्त्री से, फिर संसारिक संबंद नहीं रह जाता, दोनों ही भक्त हो जाते हैं, केवल इश्वरिय बातचीत करते हैं, इश्वरिय प्रसंग लेकर रहते हैं, तथा भ भूतों में वे हैं अतयों दोनों उन्हीं की सेवा करते हैं। भक्त कहता है महराज, ऐसे स्तिरी पुरुष दिखाई क्यों नहीं पड़ते फिर। श्री राम कृष्ण कहते हैं, दिखाई देते हैं, परन्तु बहुत कम है। विशई मनुष्य उन्हें पहचान नहीं जब दोनों ही इश्वर प्रेम प्राप्त हों तभी ऐसा हो सकता है इसकी लिए परमात्मा की विशेश कृपा चाहिए नहीं तो सदा ही अनमेल रहता है एक को अलग हो जाना पड़ता है अगर मेल न हुआ तो बड़ा कश्ट होता है स्त्री दिन रात कोस्ती रहती है बाबुजी ने क्यों यहां मेरा विवाह किया न मुझे ही कुछ खाने को मिला न बच्चों को ही न मुझे कुछ पहनने को मिला न बच्चों को ही मैं कुछ पहना सकी एक गहना भी तो नहीं है तुमने मुझे क्या सुख में रखा है आखें मूंद कर ईश्वर ईश्वर कर रहे हैं यह सब पागलपन है छोड़ दो इसे भक्त कहते हैं यह सब बाधाएं तो हैं ही उपर से कभी कभी यह भी होता है कि लड़के कहना ही नहीं मानते इस पर और भी कितनी ही आपदाएं है महराज उपाई क्या है इनका श्री राम कृष्ण कहते हैं संसार में रहकर साधना करना बड़ा कठिन है बहुत बाधाएं हैं यह सब तुम्हें बदलाने की जरुरत नहीं है रोग, शोक, दारिद्र उस पर पतनी से अनबन लड़के आवारा हो गए मूर्ख और गमार हो गए परंतु उपाई है कभी कभी एकांत में जाकर उनसे प्रार्थना करनी पड़ती है उन्हें पाने के लिए चेष्टा करनी पड़ती है भक्त कहते हैं घर से निकल जाना होगा क्या श्री रामकृष्ण कहते हैं एकदम नहीं जब अवकाश हो तब निर्जन में जाकर एक दो दिन रहो परंतु संसार से कोई संबंध न रहे किसी विशई मनुष्य के साथ संसार के विशई की चर्चा न करनी पड़े या तो निर्जन में रहो या सत्संग करो भक्त कहता है सत्संग के लिए साधू महात्मा की पहचान कैसे हो महराज श्री रामकृष्ण कहते हैं जिनका मन जिनका जीवन जिनकी अंतरात्मा ईश्वर में लीन हो गई है वही महात्मा है जिनोंने कामिनी और कांचन का त्याग कर दिया है वही महात्मा है जो महात्मा है वे स्त्रियों को संसार की दृष्टी से नहीं देखते यदि स्त्रियों के पास वे कभी जाते हैं तो उन्हें मात्रिवत देखते हैं और इनकी पूजा करते हैं साधू महात्मा सदा इश्वर का ही चिंतन करते हैं। इश्वर ये प्रसंग के सिवाए और कोई बात उनके मुक से नहीं निकलती। और सर्व भूतों में इश्वर का ही वास है। यह जानकर वे सब की सेवा करते हैं। संक्षेप में यही साधू के लक्षन है। भग कहता है क जब तक वे पोधे रहते हैं तब तक चारों और से उन्हें घेर कर रखना पड़ता है नहीं तो बकरे और चोपाए उन्हें चर जाते हैं जब पेड मोटे हो जाते हैं तब उन्हें घेरने की जरूत नहीं रहती तब हाथी बांध देने पर भी पेड नहीं तूट सकता तैयार पेड अगर बना ले सको तो फिर क्या चिंता है, क्या भाय है विवेक लाभ करने की चेश्टा पहले करो तेल लगा कर कठल काटो, उससे दूद नहीं चिपक सकता भक्त कहता है विवेक किसे कहते हैं महराज श्री राम कृष्ण कहते हैं ईश्वर सत है और सब कुछ असत इस विजार का नाम विवेक है सत का अर्थ नित्य और असत का अनित्य है जिसे विवेक हो गया है, वह जानता है इश्वर ही वस्तु हैं और सब अवस्तु हैं विवेक के उदय होने पर इश्वर को जानने की इच्छा होती है असत को प्यार करने पर जैसे देह सुख, लोक सम्मान, धन, इनहीं प्यार करने पर सत स्वरूप इश्वर को जानने की इच्छा नहीं होती सत असत विचार के आने पर इश्वर की ढूंड तलाश की ओर मन जाता है उस गीत में कहा भी तो है कि मन आघूमने चलें काली कल्प तरू के नीचे है मन चारों फल तुझे पड़े हुए मिलेंगे प्रवृत्ती और निवृत्ती तेरी स्त्रियां है उन में से निवृत्ती को अपने साथ लेना उसके आत्मज विवेक से तत्व की बातें पूछ लेना सुची अशुची को लेकर दिव्या घर में तु कब सोएगा उन दोनों सोंतों में जब प्रीती होगी तभी तू श्यामा मा को पाएगा तेरे पिता माता ये जो अहंकार और अविद्या हैं इन्हें दूर कर देना अगर कभी मोह गर्त में तू खिचकर गिर जाए तो धैरिये का खूंटा पकड़े रहना धर्म अधर्म रुपी दोनों बकरों को एक तुच्छ खूंटे में बांध के रखना अगर ये निशेध न माने तो ज्ञान खडग लेकर इनकी बली दे देना पहली पत्नी की संतान को दूर से समझा देना अगर ये तेरे प्रबोध हवाक्यों पर ध्यान न दे तो उसे ज्ञान सिंधू में डुबा देना प्रसाद कहता है इस तरह का जब तू बन जाएगा तभी तू काल के पास उत्तर दे सकेगा और आप्यारे तभी तू सच्चा मन बन सकेगा मन में निवृत्ती के आने पर विवेक होता है विवेक के होने पर ही तत्व की बात रदय में होती है तभी काली कल्प तरू के नीचे गुमने के लिए मन जाना चाहता है उस पेड के नीचे जाने पर इश्वर के पास आ जाने पर चारों फल धर्म, अर्थ, काम और मुक्ष पड़े हुए मिलेंगे अनायास मिल जाएंगे उन्हें पाजाने पर धर्म, अर्थ, काम जो कुछ संसारियों को चाहिए वह भी मिलता है अगर कोई चाहे तो भक्त कहता है तो फिर संसार को माया क्यों कहते है महाराज श्री राम कृष्ण कहते है जब तक इश्वर नहीं मिलते तब तक नहीं ती, नहीं ती करके त्याग करना पड़ता है उन्हें जिन लोगों ने पा लिया है वे जानते हैं कि वे ही सब कुछ हुए हैं तब बोध हो जाता है इश्वर ही माया और जीव जगत हैं जीव जगत भी वही हैं अगर किसी बेल का खोपड़ा, गूदा और बीज अलग कर दिये जाएं और कोई कहे देखो तो जरा बेल तोल में कितना था तो क्या तुम खोपड़ा और बीज अलग करके सिर्फ गूदा तोल पर रखोगे या तोलते समय खोपड़ा और बीज भी साथ ले लोगे एक साथ लेने पर ही तुम कह सकोगे बेल तोल में कितना था उसका कवच, उसका खोल माने संसार है और बीज मानो जीव विचार किस समय तुमने जीव और संसार को अनात्मा कहा था अवस्तु कहा था विचार करते समय गूदा ही सार तथा उसका कवच उसका खोल और बीज असार जान पड़ते हैं विचार हो जाने पर सब मिलकर एक जान पड़ता है और यह प्रतीत होता है कि जिस सत्ता का वह गूदा है उसी से बेल का खोपड़ा और बीज भी तयार हुआ है बेल को समझने चलो तो सब कुछ समझ में आ जाता है अनुलोम और विलोम मठे ही का मखन है और मखन का ही मठा अगर मठा तयार हो गया तो मखन भी हो गया है यदि मखन हो गया तो मठा भी हो गया है आत्मा अगर रहे तो अनात्मा भी तो है जिसकी नित्यता है लीला भी उन्हीं की है जिनकी लीला है उन्हीं की नित्यता भी है जो इश्वर के रूप में प्रकट होते हैं वही जीव जगत भी हुए हैं जिसने जान लिया है वह देखता है कि वही सब कुछ हुए हैं मा, बच्चा, पडोसी, जीव जन्तु, भलावुरा, शुद्ध, अशुद्ध, सब कुछ भग्द पूछता है, तो पाप पुन्य नहीं है क्या? श्री रामकृष्ण कहते हैं, हैं भी और नहीं भी है वे यदि अहम तत्व रख देते हैं, तो भीद बुध्धी भी रख देते हैं पाप पुन्य का ज्ञान भी रख देते हैं, वे एक दो मनुश्यों का अहंकार बिलकुल पोँछ डालते हैं वे पाप पुन्य भले बुरे के परे चले जाते हैं इश्वर दर्शन जब तक नहीं होगा तब तक भीद बुध्धी और भले बुरे का ग्यान रहता ही है तुम मुक से कह सकते हो, हमारे लिए पाप और पुन्य बराबर हैं वे जैसा कराते हैं वैसा ही करता हूँ परंतु हृदय से यही जानते हो कि ये सब एक कहावत मात्र है बुरा काम करने से चाती धड़कने लगेगी ईश्वर दर्शन के बाद भी अगर उनकी इच्छा होती है तो वे दास मैं को रख देते हैं उस अवस्था में भक्त कहता है कि मैं दास हूँ, तुम प्रभू हो ईश्वरिय प्रसंग, ईश्वरिय कर्म ये सब उस भक्त को रुचिकर होते हैं ईश्वर विमुख मनुश्य है उसे अच्छा नहीं लगता उसको ईश्वरिय कर्मों के सिवाए दूसरे कर्म नहीं सुहाते इतने ही से बात सिद्ध हो जाती है कि ऐसे भक्तों में भी वे भेद बुद्धी रख छोड़ते हैं भक्त कहता है महराच आप कहते हैं ईश्वर को जान कर संसार करो क्या उन्हें कोई जान सकता है श्री राम कृष्ण कहते हैं द्वारा ही मनुश्य उन्हें जान सकता है भक्त पूछता है फिर ईश्वर को कौन जान सकता है राम कृष्ण कहते हैं ठीक ठीक उन्हें कौन जान सकता है भला हमारे लिए जितना जानने की जरूरत है उतना होने से ही हो गया हमें कुएं भर पानी की क्या जरूरत हमारे लिए तो लोटा भर पानी वर्यापत है भला एक चीन्टी चीनी के पहाड के पास कई थी सब पहाड लेकर भला क्या करेगी उसके छिकने के लिए तो एक दो दाने ही काफी थे भक्त कहता है हमें जैसा विकार है इससे लोटा भर पानी से क्या होता है इच्छा होती है ईश्वर को सोलह आने समझ ले श्री राम कृष्ण कहते हैं यह ठीक है पर अंतो विकार की दवा भी तो है भक्त पूछता है माहराज कौन सी दवा है भला श्री राम कृष्ण कहते हैं साध्वों का संग उनका नाम गुण कीर्तन उनसे सरवदा प्रार्थना करना मैंने कहा था मां मैं ग्यान नहीं चाहता ये लो अपना ग्यान और ये लो अपना ग्यान मां वुझे अपने चरण कमलों में केवल शुद्धा भक्ती दो मैं और कुछ नहीं चाहता जैसा रोग होता है उसकी दवा भी वैसी ही होती है गीता में भगवान ने कहा है हे अर्जुन तुम मेरी शरण ले लो तुम्हें मैं सब तरह के पापों से मुक्त कर दूँगा उनकी शरण में जाओ वे सु बुद्धी देंगे वे सब भार ले लेंगे तब सब तरह के विकार दूर हट जाएंगे इस बुद्धी से क्या कोई उन्हें जान सकता है सेर भर के लोटे में क्या कभी चार सेर दूद रह सकता है और बिना उनके समझाए क्या कोई उन्हें समझ सकता है इसलिए कहता हूँ उनकी शरण में जाओ उनकी जो इच्छा है वे करें वे इच्छा में हैं मनुष्य की क्या शक्ती है अगले दिन एक भग्त पूछता है कि महराज हठ योग कैसा है श्री रामकृष्ण कहते हैं हठ योग में शरीर की ओर मन जादा देना पड़ता है अंतर प्रक्षालन के लिए हठ योगी बास की नली पर गुदा स्थापन करता है लिंग के द्वारा दूद घी खी खींचता रहता है जिववा सिध्धी का अभ्यास करता है आसन साधकर कभी कभी शुन्य पर चड़ जाता है ये सब कारिय वायू के हैं तमाशा दिखाते हुए किसी ने तालू के अंदर जीव घुषेड दी थी उसका शरीर स्थिर हो गया लोगों ने सोचा ये मर गया कितने ही वर्ष वह कब्र में मिट्टी के नीचे पड़ा रहा कालांतर में वह कब्र धस गई तब एक आएक उसे चेत हुआ चेतना के होते ही वह चिल्ला उठा यह देखो कला बाजी यह देखो गिरह बाजी इस पर सब लोग हसने लगते हैं वे कहते हैं कि यह सब सांस की करामात है वेदान्तवादी हठ योग नहीं मानते हठ योग और राज योग राज योग में मन के द्वारा योग होता है भक्ति के द्वारा विचार के द्वारा भी योग होता है यही योग अच्छा है हट योग अच्छा नहीं है क्योंकि कली में प्राण अन्न के अधीन है कुछ देरवाज श्री राम कृष्ण कहते है बात यह नहीं कि कर्म बराबर करते ही जाना पड़े इश्वर लाब हो जाने पर कर्म फिर रहे नहीं जाते फल होने पर फूल आप ही जड़ जाते है जिसे इश्वर प्राप्ती हो जाती है उसके लिए संध्या अधी कर्म नहीं रह जाते संध्या गायत्री में लीन हो जाती है तब गायत्री जपने से ही काम हो जाता है और गायत्री का लय उंकार में हो जाता है तब गायत्री जपने के भी आवश्यक्ता नहीं रहती तब केवल ओम कहने से ही हो जाता है संध्या अदी कर्म कब तक है जब तक हरी नाम या राम नाम में पुलक न हो अश्रुधारा न भाई धन के लिए या मुकद्मा जीतने के लिए पूजा आदी कर्म करना अच्छा नहीं है एक भक्त कहता है धन की चेश्टा तो मैं देखता हूँ सब ही करते हैं श्री राम कृष्ण कहते हैं जो यथार्थ भक्त है वह अगर चेश्टा न भी करे तो भी इश्वर उसके लिए सब कुछ जुटा देते हैं जो ठीक ठीक राजा का लड़का है वह मुशाहरा पाता है जो सद ब्राह्मन है जिसे कोई कामना नहीं है वह चमार के यहां काभी सीधा ले सकता है या द्रिच्छा लाब से वह कामना नहीं करता उसके पास प्राप्ती आप ही आती है इस प्रकार सत्संग का यह भाग यही संपूनता को प्राप्त होता है शेश अगले अंग में